नमस्कार, वीआईपी इंडिया में आपका स्वागत है। आज D.El.Ed शिक्षा दिग्दर्शन द्वितीय सेमेस्टर से सामाजिक अध्ययन अध्याय 9 सूर्य, पृथ्वी एवं प्राकृतिक शक्तियों का मानव जीवन पर प्रभाव। सौर मंडल के चित्र सहित संक्षिप्त में विवरण कीजिए, तो चित्र भी रहेगा। तो सौर मंडल में सूर्य के 9 ग्रह होते हैं, अब 8 हैं। उपग्रह, क्षुद्रग्रह, उल्कापिंड एवं धूमकेतु सम्मिलित है। ग्रहों में सूर्य की सबसे निकट बुध तथा सबसे दूर प्लेटो यम है स्थित है। इसमें सबसे छोटा ग्रह प्लेटो जो अब नहीं है और इस समय बुध है इसका सबसे छोटा ग्रह, तथा सबसे बड़ा ग्रह पृथ्वी बृहस्पति है, गुरु बृहस्पति है। सबसे कम परिक्रमण काल बुध का तथा सबसे अधिक प्लेटो का है। बुध, शुक्र एवं प्लेटो के उपग्रह चंद्रमा की संख्या सबसे कम है, अर्थात 0 है। बुध और शुक्र प्लेटो की उपग्रह नहीं है, जबकि बृहस्पति गुरु के उपग्रह चंद्रमाओं की संख्या सबसे अधिक है। सूर्य से बढ़ती हुई दूरी के क्रम में ग्रह इस प्रकार है: बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून, प्लेटो। चित्र भी देख लीजिए। नोट: अब प्लेटो यम को 9वां ग्रहों में शामिल नहीं किया गया है। सूर्य या तारा वह आकाशीय पिंड जो अपने प्रकाश से प्रकाशित होता है तथा प्रकाश एवं उसमें ऊर्जा वितरित करता है, सूर्य अथवा तारा कहलाता है। सूर्य का व्यास पृथ्वी के लगभग व्यास का लगभग 100 गुना है और इसका द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान से लगभग 10 लाख गुना है। सूर्य गर्म गैसों का एक गोला है जिसमें मुख्य रूप से हाइड्रोजन गैस उपस्थित होती है। सूर्य के निम्न भाग निम्नलिखित है। नाभिक, यह सूर्य का केंद्रीय भाग है। इसका ताप लगभग 2 करोड़ केल्विन तथा दाब लगभग 2 × 10⁻¹६ पास्कल होता है। नाभिकीय में संलयन क्रिया के फलस्वरूप सूर्य में असीम ऊर्जा उत्पन्न होती है। प्रकाश मंडल, सूर्य के नाभिक के चारों ओर बाहर लगभग 800 किलोमीटर से 1600 किलोमीटर की दूरी तक तपोज्ज्वल परत है, जिसे प्रकाश कहते हैं। एक प्रकाश मंडल का ताप लगभग 6000 डिग्री केल्विन है। वर्णमंडल, प्रकाश मंडल के बाहर चारों ओर गर्म गैसों गैसों की परत पाई जाती है, जिसे वर्णमंडल या कोरोना कहा जाता है। इसका घनत्व तो बहुत कम होता है। यह परत कम भागों में प्रकाश उत्सर्जित करती है। कम प्रकाश उत्सर्जित करने के कारण निकट स्थित तीव्र प्रकाश वाले प्रकाश मंडल की तुलना में यह परत समान रूप से अदृश्य होता है। पूर्ण सूर्य ग्रहण की स्थिति में यह परत चमकदार दिखाई देने लगती है। सौरमंडल में पृथ्वी एक अन्य ग्रह है। क्यों? तो पृथ्वी सौरमंडल में जितने भी ग्रह हैं उसमें केवल पृथ्वी ही ऐसा ग्रह है जिस पर जीवन संभव हो पाया है। अन्य ग्रहों पर जीवन के विकास के लिए उचित एवं अनुकूलित परिस्थितियां नहीं हैं। इसीलिए पृथ्वी पर जीवन का विकास संभव हुआ है और इसी पृथ्वी सौरमंडल का अन्य ग्रह है तथा इसे सौरमंडल के विशिष्ट स्थान प्राप्त हुआ है। अतः पृथ्वी एक अनोखा ग्रह है जिस पर जीवन संभव हो सका है। पृथ्वी को विशिष्ट स्थान प्रदान करने वाले घटक अथवा परिस्थितियां निम्नलिखित हैं। पृथ्वी का ताप जीवन को सुचारू रूप से चलाने के लिए विभिन्न रासायनिक क्रियाओं से संचालन के अनुरूप है। पोषक तत्वों के परिवहन हेतु सरल माध्यम जल है। जटिल अणुओं के निर्माण के लिए वातावरण में ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, कार्बन आदि मूल तत्व एवं कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल वाष्प स्थित है। हानिकारक विकिरणों के प्रवेश रोकने के लिए वायुमंडल जैसे रक्षात्मक आवरण है। पृथ्वी की उत्पत्ति किस प्रकार हुई है? पृथ्वी की उत्पत्ति, पृथ्वी सूर्य का एक ग्रह है जिसकी उत्पत्ति ग्रहाणुओं के एक ठंडे समूह से हुई है। यह ग्रहाणु आंतरिक ग्रहों के क्षेत्र में मुख्यतः सिलिकॉन, लोहा, मैग्नीशियम के यौगिकों के साथ सूक्ष्म मात्रा में अन्य तत्वों के मिलने से बने हैं। जैसे जैसे और अधिक ग्रहाणु पृथ्वी से टकराते गए, वैसे वैसे इसे जुड़ते गए। इन ग्रहाणुओं को की गतिज ऊर्जा टकराने के कारण ऊष्मीय ऊर्जा में बदल गई। इससे इसका ताप भी बढ़ता गया। इसके आंतरिक पृथ्वी के संपीड़न एवं रेडियो एक्टिव विघटन के कारण यह ग्रह और गर्म होता रहा तथा अपनी उत्पत्ति के लगभग 80 करोड़ वर्ष के बाद पिघल गया। अब इस ग्रह के गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव की सहायता से स्वयं को पुनर्व्यवस्थित करना प्रारंभ कर दिया। लोहा पिघलकर इसके केंद्र की ओर गिरने लगा तथा हल्के पदार्थ सर्वत्र के कारण पृथ्वी की सतह पर आ गए। इसे भूप्रपर्टी का निर्माण हुआ। गुरुत्वाकर्षण के कारण केंद्र में पहुंचे लोहा से क्रोड का निर्माण हुआ और बीच का भाग प्रावार बन गया।
विभेद के फलस्वरूप वायुमंडल, सागर, महासागरों तथा महाद्वीपों की उत्पत्ति हुई। चंद्रमा तथा चंद्रमा की कलाओं का वर्णन कीजिए। चंद्रमा एक आकाशीय पिंड है। यह पृथ्वी की एक उपग्रह है जो पृथ्वी की परिक्रमा करता है। इस परिक्रमा काल के दौरान ही ग्रहण, चंद्र ग्रहण जैसी घटना घटती होती है। चंद्रमा का पलायन वेग एवं गुरुत्वाकर्षण शक्ति इतनी कम है कि उसके घूर्णन के फलस्वरूप उत्पन्न वेग पलायन वेग से अधिक हो जाता है, जिससे वायुमंडल अंतरिक्ष में पलायन कर जाता है। चंद्रमा की कलाएं, फेस ऑफ मून। चंद्रमा एक उपग्रह है, अतः स्वयं प्रकाश करने में सक्षम नहीं है, बल्कि सूर्य के प्रकाश से परावर्तन के कारण ऐसा आभास होता है कि चंद्रमा का प्रकाश उत्पादन करता है। पृथ्वी के चारों ओर घूमने के कारण इसका जो प्रकाशित भाग पृथ्वी की ओर होता है वह पृथ्वी से दिखाई देता है। यह प्रकाशीय भाग लगातार घटता एवं बढ़ता रहता है, अतः चंद्रमा लगातार घटने या बढ़ने तथा विभिन्न आकार में पृथ्वी से दृष्टिगोचर होता है। चंद्रमा की इन अवस्थाओं को ही चंद्रमा की कलाएं कहते हैं। चंद्रमा की कलाओं को चंद्रकला भी कहते हैं। सूर्य ग्रहण क्यों होता है? चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर घूमता है तथा पृथ्वी सूर्य के चारों ओर अपनी धुरी पर घूमती है। जब कभी घूमते घूमते चंद्रमा सूर्य तथा पृथ्वी के बीच में आ जाता है तब चंद्रमा की छाया पृथ्वी पर पड़ने लगती है, अर्थात पृथ्वी के इस भाग में खड़े मनुष्य को सूर्य नहीं दिखाई देता है। इसे सूर्य ग्रहण कहते हैं। यह केवल अमावस्या के दिन ही होता है। चंद्र ग्रहण कैसे और कब होता है? सूर्य ग्रहण तथा चंद्रमा के बीच पृथ्वी आती है तब कौन सा ग्रहण होता है? यह बीटीसी 2016 में पूछा गया है। चंद्रमा स्वयं प्रकाश उत्पन्न नहीं करता है, यह सूर्य का प्रकाश पड़ने पर चमकने लगता है। जब पृथ्वी सूर्य तथा चंद्रमा के बीच में आ जाती है तो चंद्रमा पृथ्वी की छाया में आ जाता है, जिसके कारण सूर्य का प्रकाश चंद्रमा पर नहीं पड़ता और चंद्रमा दिखाई नहीं देता है। इसे चंद्र ग्रहण कहते हैं। यह केवल पूर्णमासी के दिन होता है। इस चंद्रमा पृथ्वी की उपछाया में गुजरती है तो इसके कुछ भाग पर सूर्य का प्रकाश पड़ने लगता है और चंद्रमा की कुछ भाग दिखाई देने लगता है। इसे खंड चंद्र ग्रहण कहते हैं। दिन रात होने के कारण पर प्रकाश डाली, यह बीटीसी 2016 द्वितीय में पूछा गया है।
दिन और रात होने के कारण पृथ्वी के पास अपना प्रकाश नहीं है। पृथ्वी को प्रकाश की और ऊष्मा सूर्य से ही प्राप्त होती है। जानते हैं कि पृथ्वी पर दिन रात का काम कैसे चलता है। पृथ्वी का जो भाग सूर्य के सामने पड़ता है वहाँ दिन और जो भाग सूर्य के विपरीत में रहता है वहाँ रात होती है। इस प्रकार से पूरी पृथ्वी 24 घंटे में दिन रात का चक्कर पूरा हो जाता है। ग्लोब पर यह वृत्त जो दिन रात को विभाजित करता है उसे प्रतिदीप्त वृत्त का प्रकाश वृत्त कहते हैं। अगर पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमती तो क्या होता? पृथ्वी का आधा भाग जो सूर्य के सामने रहता वह हमेशा दिन रहता और गर्मी रहती, और सूर्य के सामने न पड़ने वाले भाग हमेशा अंधेरा रहता तथा ठंडी रहती। ऐसी स्थिति में क्या होता कि वहाँ जीवन संभव नहीं हो पाता। पृथ्वी शक्तियों का परिचय दीजिए। प्राकृतिक शक्तियाँ। प्राकृतिक शक्तियों का परिचय दीजिए। प्राकृतिक शक्तियाँ। धरातल का स्वरूप सदैव एक जैसा नहीं रहता, वह बदलता रहता है। धरातल के स्वरूप को बदलने में दो शक्तियाँ कार्य करती है, आंतरिक शक्तियाँ तथा बाह्य शक्तियाँ। आंतरिक शक्तियाँ धरातल पर किसी न किसी प्रकार की स्थलाकृति का निर्माण करती है, जबकि बाह्य शक्तियाँ उन स्थलाकृति में परिवर्तन करती है। अब आते हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न में। सौरमंडल से आप क्या समझते हैं? सूर्य अपने परिवार का मुखिया है और अपने परिवार के सभी सदस्यों को ऊष्मा व प्रकाश देता है। ग्रह, उपग्रह, क्षुद्र ग्रह और उल्का पिंड इस परिवार के सदस्य हैं। सूर्य के मुखिया होने के कारण इस परिवार को सौर परिवार और सौर मंडल कहते हैं। पृथ्वी को नीला ग्रह क्यों कहते हैं? हमारी पृथ्वी जिस पर हम निवास करते हैं भी एक ग्रह है। यह दूरी के क्रम में सूर्य के तीसरे स्थान पर है। आकार में यह सौरमंडल का पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है। यदि पृथ्वी सूर्य के अधिक निकट होती तो बहुत अधिक ताप होने के कारण यहाँ जीवन संभव नहीं होता। अगर इसका विपरीत यदि सूर्य से यह अधिक दूर होती तो यहाँ बहुत ठंडा होने के कारण यहाँ जीवन भी संभव नहीं हो पाता। पृथ्वी एकमात्र ऐसा ग्रह है जहाँ जीवन है। जीवन के लिए उपयुक्त दशाएं केवल हमारी पृथ्वी पर ही उपलब्ध है। इस दृष्टि से हमारी पृथ्वी सौरमंडल में अनोखा है। पृथ्वी पर जल की मात्रा, यहाँ जीवन संभव होने का सबसे बड़ा योगदान जल को जाता है। पृथ्वी पर जल की मात्रा अधिक है, इसी कारण अंतरिक्ष से देखने पर यह नीले रंग की दिखाई देती है, क्योंकि जल का रंग नीला ही होता है, इसीलिए पृथ्वी को नीला ग्रह भी कहते हैं।
सौरमंडल में सूर्य की स्थिति क्या है? सूर्य हमारे सौरमंडल का तारा है। यह सौरमंडल के केंद्र में स्थित है और सभी ग्रह, उपग्रह व क्षुद्र ग्रह निरंतर इसके चक्कर लगाते रहते हैं। सूर्य हाइड्रोजन से हीलियम जैसी बहुत गर्म गैसों से बना है जो लगातार जलती रहती है। सौरमंडल में सूर्य ही प्रकाश व ऊर्जा का एक स्रोत है। सूर्य हमारी पृथ्वी से लगभग 15 करोड़ किलोमीटर दूर है। इस कारण इसका प्रकाश लगभग 8.3 मिनट में पृथ्वी पर पहुंच पाता है। प्रकाश की चाल 3 लाख पर किलोमीटर प्रति सेकंड है। सौरमंडल का सौर परिवार किसे कहते हैं? सौरमंडल या सौर परिवार किसे कहते हैं? सौरमंडल सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले विभिन्न ग्रहों को क्षुद्र ग्रह, धूमकेतु, उल्कापिंड तथा अन्य आकाशीय पिंडों के समूह को सौरमंडल कहते हैं। हमारे सौरमंडल में 8 ग्रह हैं: बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण व वरुण। ग्रह किसे कहते हैं? कुछ आकाशीय पिंडों में स्वयं का प्रकाश एवं ऊष्मा नहीं होता, वे अपने तारे के प्रकाश से ही प्रकाशित होते हैं। साथ ही वे अपने अक्ष पर घूमते हुए अपने तारे की परिक्रमा करते हैं तथा इनके आसपास साफ सुथरा होता है। इन्हें ग्रह कहते हैं। क्षुद्र ग्रहों के बारे में बताइए। ग्रहों एवं उपग्रहों के अतिरिक्त अनेक छोटे छोटे पिंड भी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। इन आकाशीय पिंडों को क्षुद्र ग्रह कहते हैं। ये मंगल और बृहस्पति के बीच में पाए जाते हैं। उल्का पिंड किसे कहते हैं? सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थर के छोटे छोटे टुकड़ों को उल्का पिंड कहते हैं। किस विद्वान ने सर्वप्रथम पृथ्वी की औसत घनत्व ज्ञात की? न्यूटन ने। सीमा की परत की मोटाई स्वेस के अनुसार कितनी है? 100 से 2900 किलोमीटर के मध्य। नीफे परत में कैसे तत्व मिले हैं? निकिल व फेरस व भारी सिलिकेट मिले हैं। सिलिकेट तथा मिश्रित मंडल किन तत्वों या कैसी संरचना से बना है? पेरिडोटाइट, डायोराइट, लोहा आदि से। पृथ्वी के चुंबकत्व का गुण किस कारण पाया जाता है? क्योंकि भूक्रोड या मध्य पिंड भारी व लौह धातु का बना है। धन्यवाद इस ऑडियो आर्टिकल को सुनने के लिए। ऐसे ही ऑडियो आर्टिकल सुनना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।